हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप और आप देख रहे हो Chroma tech YouTube channel. और आज मैं आप सभी के लिए Android 11 की मोस्ट स्टेबल रोम जो कि अभी तक प्रेजेंट है वो लेके आया हूं Redmi के Note 7 Pro device के ऊपर। और Note 5 Pro के ऊपर इसका रिव्यू मैंने ऑलरेडी कर दिया है। हम यहाँ पे बात करने वाले हैं Arrow OS के Stable Android 11 update के बारे में, जिसको मैंने Redmi Note 7 Pro के अंदर इंस्टॉल कर रखा है। आज सुबह 8 बजे से मैं यहाँ पे इसको यूज कर रहा हूँ और अभी शाम के 5 बजने वाले हैं। तो सब कुछ आपको मैं इस वीडियो के अंदर बताऊंगा, बैटरी बैकअप, परफॉर्मेंस और गेमिंग। तो तीनों चीजों को मैं आपके सामने अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा, तो वीडियो को स्किप कहीं भी मत करना। और सबसे पहले यहाँ पे बात करेंगे इसके अबाउट फोन सेक्शन की। तो अबाउट फोन का सेक्शन आपको कुछ इस तरीके का यहाँ पे देखने को मिल जाता है। यहाँ पे लोगो मिलता है Arrow os का और डिवाइस नेम आपको मिल जाता है जो कि आपका कोड नेम रहता है। यहाँ पे Note 7 Pro का वायलेट है और अगर आपका कोई भी हो तो उसके अकॉर्डिंगली आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। Arrow OS version है वो 11.0 ऑफिशियल मिलता है with latest security patch level of December 5। और जो यहाँ पे कर्नल यूज किया है वो Azure Perf Plus का है, जो कि परफॉर्मेंस, बैटरी बैकअप और गेमिंग तीनों के लिए काफी परफेक्टली वर्क करता है। और इसको मैंने काफी सारी रोम्स के ऊपर ट्राई भी किया है, काफी अच्छे से ये ऑप्टिमाइज्ड है। अपडेटर की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको अपडेटर मिल जाता है और यहाँ पे आपको नाइटली अपडेट्स भी देखने को मिलते हैं इस Arrow OS के अंदर। और वायलेट पार्ट्स का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे FPS मीटर मिलेगा जो कि काफी अच्छे से यहाँ पे वर्क करता हुआ आपको मिल जाता है। सिलिनिक्स मोड का ऑप्शन मिल जाता है, देन आपको मी साउंड इनहेंसर का भी ऑप्शन मिलेगा। देन गेस्टर्स की बात करते हैं तो यहाँ पे स्वाइप टू स्क्रीनशॉट आपका फुली वर्किंग है। Double tap to sleep on status bar आपका काफी अच्छे से वर्किंग है। टैप टू वेक का ऑप्शन आपका यहाँ पे वर्किंग है। टैप टू स्लीप आपका यहाँ पे वर्क नहीं करता। सो ये चीजें आपको इस रोम के अंदर यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। अब गेस्टर्स की बात करेंगे तो आपको जो है 2 बटन 3 बटन सब कुछ मिलेगा। डेड जोन का ऑप्शन मिलता है और गेस्चर बार लेंथ आप यहाँ पे इंक्रीज कर सकते हो। सो ये सभी चीजें आपको इस रोम के अंदर मिल जाती हैं इस अपडेट के अंदर। और एक्टिवेट द टॉर्च का ऑप्शन मिल जाता है, कुछ हैंडी गेस्टर्स मिल जाते हैं जिसको आप इनेबल कर सकते हो और उनका बेनिफिट ले सकते हो। अब चलते हैं यहाँ पे बटन्स पे। तो बटन्स के अंदर आपको एडवांस रीस्टार्ट मिलता है कुछ इस तरीके से, तो इसको भी आप इनेबल कर सकते हो। पावर मेन्यू एक्शंस आप सेट कर सकते हो और काफी सारी और भी नीचे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। और सिक्योरिटी के रिलेटेड बात करते हैं तो यहाँ पे फिंगरप्रिंट का ऑप्शन मिलेगा। तो फिंगरप्रिंट स्कैनर स्पीड आपको मैं एक बार चेक करवा देता हूँ कैसी देखने को मिलती है। तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे स्पीड देखने को मिल जाती है। काफी अच्छे से वर्किंग है, काफी फास्ट है, कोई भी आपको डिले इसके अंदर नहीं देखने को मिलेगा। तो ये ऑलमोस्ट सभी चीजें आपको फुली वर्किंग इस रोम के अंदर मिल जाती है और इनके अंदर आपको कोई भी बग नहीं देखने को मिलता। अब चलते हैं डिस्प्ले के अंदर और यहाँ पे आपको जो है डार्क थीम मिलता है, नाइट लाइट, सब कुछ आपका यहाँ पे इस रोम के ऊपर फुली वर्किंग है। और स्टाइल्स एंड वॉलपेपर के अंदर आप कस्टम प्रीसेट्स को यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। काफी सारे फॉन्ट्स के ऑप्शन मिल जाते हैं आपको। उसके बाद नेक्स्ट करोगे तो पिक्सल 5 से भी आपको शेप्स मिलती हैं।
और कुछ फीचर्स पिक्सल 5 के भी आपको यहाँ पे इस रोम के अंदर मिल जाते हैं। काफी सारे आपको कलर्स के ऑप्शन और उसके बाद आप जो है जो है डिवाइस के जो शेप है आइकन की उसको चेंज कर सकते हो। काफी सारी कस्टमाइजेशंस आपको मिल जाती हैं। वॉलपेपर अपने अकॉर्डिंगली कोई भी सेट कर सकते हो। ऑन डिवाइस वॉलपेपर आपको ये मिल जाता है। यहाँ पे ग्रिड भी आप चेंज कर सकते हो। यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है आपको सिक्स क्रॉस सिक्स तक का और क्लॉक भी काफी सारी मिलती है, तो क्लॉक्स भी आप अपने अकॉर्डिंगली यूज कर सकते हो। ज्यादा कुछ कस्टमाइजेशंस नहीं मिलती, बट जितनी भी है ये काफी यूजफुल रहती हैं हमारे लिए। नेटवर्क एंड इंटरनेट के अंदर चलते हैं तो यहाँ पे ट्रैफिक इंडिकेटर का ऑप्शन है, ये यहाँ पे काफी अच्छे से वर्क करता हुआ आपको मिल जाता है। सो आप इसको भी इनेबल यहाँ से कर सकते हो और ऑलमोस्ट सभी फीचर्स आपको जो है पिक्सल रोम जैसे यहाँ पे मिल जाते हैं। तो गाइज यहाँ पे जो लॉन्चर यूज किया है वो है Arrow os का लॉन्चर। मेरे पास जो वर्जन मैं यूज कर रहा हूँ वो जी एप्स वर्जन है। इसके अंदर आपको हिडन एंड प्रोटेक्टिव ऐप्स का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि आप यहाँ पे लॉन्चर के अंदर से ही एक्सेस कर सकते हो और यहाँ से हाइड वगैरह कर सकते हो ऐप्स को। कुछ इस तरीके से आपका ये यहाँ पे वर्क करता है और जो लॉन्चर है वो यहाँ पे काफी स्मूथली वर्क करता है। एनिमेशंस काफी स्मूथ हैं, रोम भी काफी अच्छे से ऑप्टिमाइज्ड है, जो कर्नल है वो भी काफी अच्छा आपको मिल जाता है और रैम मैनेजमेंट का भी आपको कोई यहाँ पे इशू नहीं आने वाला, क्योंकि ये जो अपडेट है ये स्टेबल बिल्ड है और यहाँ पे आप इसको डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। एज ए डेली ड्राइवर आपको कोई भी यहाँ पे जो है बग फेस करने नहीं पड़ेंगे। कुछ इस तरीके से आपको एनिमेशंस यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। रोम काफी ज्यादा यहाँ पे सुपर फ्लूइड आपको देखने को मिल जाती है और एज ए डेली ड्राइवर आप इसको डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। यहाँ पे जो रिसेंट पैनल है उसके अंदर आपको स्क्रीनशॉट और क्लियर ऑल का बटन नीचे देखने को मिल जाता है और लेफ्ट साइड के अंदर आपको गूगल कार्ड्स का ऑप्शन मिलता है जो आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हो। अब यहाँ पे जो है रूट की बात करेंगे तो ये जो रोम है आपको रूटेड नहीं मिलेगी, बट अगर आप रूट करना चाहते हो तो मैं आपको कंडीशंस वगैरह यहाँ पे दिखा देता हूँ। मैंने मैजिस्क डीबग 2 को यहाँ पे इंस्टॉल किया है, जिसके अंदर सेफ्टी नेट वगैरह आपका फॉल्स आएगा, बट इस चीज को फिक्स करने के लिए आप मैजिस्क हाइड को इनेबल कर सकते हो और डीबग 2 ही आपको अभी फिलहाल यहाँ पे फ्लैश करना पड़ेगा। डिवाइस आपका सर्टिफाइड है तो अगर रूट करना चाहते हो तो कर सकते हो, वरना रूट के बिना भी आपके बैंकिंग ऐप्स यहाँ पे फुली वर्किंग है। और डीआरएम इन्फो के अंदर चलते हैं तो यहाँ पे आपको वाइड वन एल वन का सपोर्ट आपका मिल जाता है, सो ये काफी अच्छी बात है। अब कैमरा की बात करेंगे तो यहाँ पे जो स्टॉक कैमरा यूज किया है ये आपको कुछ ओल्ड स्नैपड्रैगन या एंड्रॉयड का कैमरा मिल जाता है, बट इसके अंदर कोई ज्यादा फीचर्स आपको नहीं मिलते। और जी कैम 7.4 आप यहाँ पे काफ़ी अच्छे से यूज़ कर सकते हो, ये आपका यहाँ पे काफ़ी अच्छे से वर्किंग है। वीडियोस 4K 30 FPS तक आप काफ़ी इजीली यहाँ पे निकाल सकते हो। स्लो मोशन वगैरह भी यहाँ पे काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। और 8.0 का वीडियो मैंने ऑलरेडी डाला था, अगर आप यहाँ पे ट्राई करना चाहते हो तो वहां से डाउनलोड करके आप उसको भी यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। तो आज इसको पूरा दिन ऑलमोस्ट मैंने यूज किया है, एडिटिंग भी की है और रिकॉर्डिंग भी की है इसी जी कैम के अंदर से, और जो मुझे कोई भी यहाँ पे लैग वगैरह नहीं देखने को मिला। परफॉर्मेंस भी काफी अच्छी आपको इस रोम के अंदर मिल जाती है। एडिटिंग वगैरह मैं सभी कुछ यहाँ पे इसी डिवाइस से करता हूँ, तो मुझे कोई परफॉर्मेंस के अंदर ज्यादा इशू नहीं आया। परफॉर्मेंस काफी सॉलिड आपको मिलती है इस अपडेट के अंदर।
और इसका एन टू बेंचमार्क स्कोर मैं आपको एक बार से जरूर दिखाऊंगा। तो जो आपको स्टॉक कर्नल के ऊपर मिलता है वो आपको स्कोर मिलता है टू लाख टेन थाउजेंड के आसपास। काफी अच्छा स्कोर है और इस स्कोर के ऊपर आप यहाँ पे अच्छी खासी गेमिंग भी कर सकते हो। और गेमिंग के बारे में भी बात करेंगे, बट उससे पहले आपको मैं इसका बैटरी बैकअप वगैरह यहाँ पे बता देता हूँ। सो, पूरा दिन यूज किया है ऑलमोस्ट जो या ढाई साइकिल मैंने इसको यूज कर लिया है, कोई भी यहाँ पे इशू मुझे नहीं आया बैटरी के रिलेटेड। काफी अच्छा खासा बैटरी बैकअप मिल जाता है और बैटरी बैकअप काफी सारी चीजों के ऊपर डिपेंड करता है। तो अगर आप एक नॉर्मल यूजर हो तो आपको सेवन टू एट आवर्स का स्क्रीन ऑन टाइम इस रोम के ऊपर इजीली मिल जाएगा, कोई भी आपको इशू नहीं आने वाला। यहाँ से आप बैटरी परसेंटेज वगैरह भी शो कर सकते हो। बैटरी काफी अच्छी है, चार्जिंग स्पीड भी काफी आपको अच्छी मिल जाती है। यहाँ पे थर्मल प्रोफाइल्स वगैरह को एक्टिवेट कर सकते हो, बैटरी टेम्परेचर का ऑप्शन मिल जाता है, बैटरी मैनेजर यहाँ से आप इनेबल कर सकते हो, बैटरी सेवर और बैटरी चार्जिंग लाइट वगैरह के आपको ऑप्शन यहाँ पे मिल जाते हैं। और यूसेज आप यहाँ पे देख सकते हो, कुछ इस तरीके से मैंने इसको यूज किया है, बट बैटरी के अंदर मुझे कोई हाइड्रेन का इशू यहाँ पे नहीं फेस करना। अगर आप यहाँ पे इस रोम के ऊपर गेमिंग भी करना चाहते हो, हार्डकोर गेमर हो, फिर भी आप इस रोम को फिलहाल यहाँ पे जो है ट्राई कर सकते हो।
करना पड़ा।
Android 11 के अंदर आपको सबसे यहाँ पे स्टेबल रोम मिल जाती है इस बार, और इसको आप definitely as a gaming ROM भी यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। बिल्कुल भी लैग आपको नहीं देखने को मिलेगा, कोई भी फ्रेम ड्रॉप्स आपको जो है यहाँ पे नहीं फेस करने पड़ेंगे और कोई ज्यादा आपको बैटरी ड्रेन का यहाँ पे इशू भी नहीं आने वाला। सो, काफी अच्छी आपको गेमिंग मिल जाती है, काफी अच्छा एफपीएस मिलता है और लैग वगैरह बिल्कुल भी मैंने फेस नहीं किया इसके ऊपर। काफी अच्छी से यहाँ पे गेमिंग को भी देखा है, तो गेमिंग के अंदर आपको बिल्कुल भी इशू नहीं आने वाला। अब इसकी स्टॉक सेटिंग्स मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो ग्राफिक्स आपको यहाँ पे मिलते हैं smooth plus ultra, balance plus ultra और एच डी प्लस हाई तक, और आप यहाँ से एक्सट्रीम पे भी जा सकते हो। इस रोम को फ्लैश करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे इसको क्लीन फ्लैश करना पड़ेगा। सिंपली आप आओगे वाइब के अंदर, यहाँ पे Dalvik cache system vendor data, उसके बाद आपको लेटेस्ट चाइना वीकली फर्मवेयर को फ्लैश करना है, देन रोम की फाइल को फ्लैश करोगे और आप अपना डिवाइस रीबूट कर सकते हो। रूट करने के लिए मैजिस्क डीबग 2 को फ्लैश कर सकते हो, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा। So that's all for this video guys. I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और पसंद आई हो तो यार लाइक कर देना, चैनल पे न्यू है तो यार सब्सक्राइब जरूर से करना, और मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।